हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल क्रिकेट पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम करंट अफेयर्स की बात करेंगे। करंट अफेयर्स में आज एक कंप्लीट वीडियो बनाया है मैंने अगस्त की क्रोनोलॉजी पे, क्योंकि आप सबको पता है कि अभी राजस्थान पुलिस की एग्ज़ाम आने वाली है, तो उसके सबसे महत्वपूर्ण जो करंट के मतलब मंथ बताऊं तो इससे एग्ज़ाम के जस्ट जो तीन या चार महीने होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और लगभग सत्तर या अस्सी परसेंट करंट है वो इन्हीं में से आता है। मैं पूरे क्वेश्चन की बात नहीं कर रहा हूँ दोस्तों, आप ध्यान से सुने। सत्तर या अस्सी परसेंट क्वेश्चन है वो आपको लास्ट के तीन या चार महीनों में से देखने को मिलेंगे। तो इसी के तहत मैंने handwriting नोट्स बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक को इसमें लिया है Chronology से, और सबको मतलब महत्वपूर्ण तथ्यों को चुनते हुए ये वीडियो बनाया है। और इस वीडियो में आपको पूरे जुलाई महीने का करंट है वो मिल जाएगा, तो आपको जगह जगह देखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपने पहले से तैयार कर रखा है तो आपके लिए एक मतलब रिवीजन का मौका हो जाएगा। इससे आप रिवीजन करें, आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा इससे मिलेगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले है अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य। तो अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में आपको अभी स्क्रीन पे दिख रहा होगा, सबसे पहले बात करते हैं अमेरिका की। तो अमेरिका में अब याद क्या रखना है आपको, अमेरिका में याद ये रखना है कि डब्ल्यू एच ओ से अब औपचारिक रूप से यह देश अलग हो गया है और अलग होने का निर्णय इसने मई 2020 में लिया था, लेकिन अभी यह मतलब निर्णय है वो औपचारिक रूप से अलग हो चुका है, क्योंकि उसको संयुक्त राष्ट्र को इससे अवगत कराया वो छः जुलाई को कराया है। पहले इसने संयुक्त राष्ट्र को अवगत नहीं कराया था, सिर्फ घोषणा की थी कि हम डब्ल्यू एच ओ से अलग हो रहे हैं, क्योंकि आप सबको पता होगा कि डब्ल्यू एच ओ में कोविड नाइन्टीन का आरोप लगाकर कि इसने चीन से मतलब छुपाया है बात को, इसकी आरोप लगाकर अमेरिका वो डब्ल्यू एच ओ से अलग हो गया था। अब बात करते हैं दूसरी चीज़ की, इसने 45 करोड़ डॉलर की सहायता पर रोक लगा दी। ये बातें हैं दोस्तों सिर्फ फैक्ट हैं, इसमें से क्वेश्चन नहीं आएगा। क्वेश्चन आएगा तो एक ही क्वेश्चन बनता है कि डब्ल्यू एच ओ से औपचारिक रूप से अलग कौन हुआ है, अमेरिका हुआ है। अब बात करते हैं नेपाल की। नेपाल है, विश्व बैंक ने इसे निम्न मध्य आय वर्ग में शामिल किया है। विश्व बैंक के अनुसार प्रति व्यक्ति आय एक हज़ार छत्तीस डॉलर से कम हो तो वह गरीब देशों की श्रेणी में आता है। मतलब इससे ये चीज़ है कि विश्व बैंक है वो गरीब देशों में किसको रखता है, जिसकी मास मतलब साल ये ये मतलब सालाना इनकम की बात हो रही है दोस्तों, यहाँ पे महीने की इनकम नहीं है, सालाना इनकम मतलब प्रति व्यक्ति आय है वो एक हज़ार छत्तीस डॉलर से कम है तो वह गरीब देशों की श्रेणी में होगा। लेकिन नेपाल है, इसकी आय है वो मध, निम्न मध्य आय वर्ग में इसको शामिल कर लिया गया है। अब दूसरी चीज़ है श्रीलंका। श्रीलंका को ऊपरी मध्यम आय वर्ग से निम्न मध्यम आय वर्ग वाले देश में शामिल किया है। दोस्तों ये फैक्ट है, क्वेश्चन आ सकता है, लेकिन संभावना वो नहीं के बराबर है कि इसमें से शायद ही क्वेश्चन आए।
अब बात करते हैं दोस्तों हांगकांग की। हांगकांग में चीन है वो नया राष्ट्रीय कानून है उस पर हस्ताक्षर किया है। चीन नया राष्ट्रीय सुरक्षा कानून है वो लेकर आया है हांगकांग के विषय में। तो अमेरिका ने हांगकांग स्वायत्तता कानून पर हस्ताक्षर किए हैं। अब हांगकांग को आप सबको पता होगा कि हांगकांग वो चीन का अर्ध स्वायत्त मतलब हिस्सा है कि विदेश और सुरक्षा के मामले हैं वो तो हैं सब चीन के पास और बाकी के अधिकार हैं वो हांगकांग के पास खुद के हैं। अब बात करते हैं दोस्तों खाद्य सुरक्षा और पोषण की स्थिति रिपोर्ट आई है अभी 2020 की। तो इसमें क्या है कि 2019 में विश्व की 8.9 प्रतिशत जनसंख्या वो भूख से प्रभावित है। दोस्तों ये 21वीं सदी की बात हो रही है कि 2019 में भी विश्व की लगभग 9 परसेंट जनसंख्या वो भूख से प्रभावित है और इसमें से भी 50 परसेंट से ज़्यादा है वो एशिया के लोग हैं। 2018 की तुलना में 10 मिलियन संख्या वो बढ़ी है, मतलब भूख से प्रभावित लोग हैं, वो भूखमरी है वो लगातार बढ़ रही है। और कोविड के कारण तो मुझे लगता है कि और ज़्यादा इसमें मतलब वृद्धि होने वाली है। अब इसकी थीम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सस्ते स्वास्थ्य आहार के लिए खाद्य प्रणालियों को बदलना। सस्ते स्वास्थ्य आहार के लिए खाद्य प्रणालियों को बदलना थीम है, बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसमें से क्वेश्चन है वो आपका डेफिनेटली आने की संभावना है। अब है तहरीक ए तालिबान पाकिस्तान के नेता मुफ्ती नूर वली महसूद को वैश्विक आतंकवादी घोषित किया है। वैश्विक आतंकवादी किसने कौन घोषित हुआ है? मतलब मुफ्ती नूर वली महसूद। चीन का मंगल ग्रह के लिए तियानवेन फर्स्ट प्रक्षेपित किया गया है। मंगल ग्रह के लिए यान है, यान का नाम है तियानवेन फर्स्ट, चीन का है। और होप है दोस्तों यूएई संयुक्त अरब अमीरात का पहला मंगल मिशन है। दोस्तों जापान से एच टू ए रॉकेट द्वारा ये प्रक्षेपित किया गया है। यूएई ने इसे अल अमल नाम दिया, मतलब यूएई ने तो इसे अल अमल नाम दिया है और बाकी इसने होप नाम रखा है और ये जापान से प्रक्षेपित किया गया है। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये खाड़ी देशों का पहला मंगल मिशन है। खाड़ी देशों का ये मिशन है वो पहला मंगल मिशन है, इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वरना इतना ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन खाड़ी देशों का पहला है इसलिए ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब बात करते हैं दोस्तों आगे, खोलूगंछू जल विद्युत परियोजना वह भारत व भूटान के मध्य है। 600 मेगावाट की जल विद्युत परियोजना है। कौन सी है नाम दोस्तों थोड़ा मतलब अटपटा है लेकिन इंपॉर्टेंट है। खोलूगंछू जल विद्युत परियोजना भारत और भूटान के मध्य 600 मेगावाट की जल विद्युत परियोजना है। और भारत ने 720 मेगावाट की मंगदेछू जल विद्युत परियोजना को अभी वर्तमान में ही पूरा किया है। मतलब मंगदेछू है उसको तो पूरा कर लिया है और खोलूगंछू एक नई जल विद्युत परियोजना है भारत और भूटान के मध्य। ये दोस्तों था हमारा पहला पेज। इसी प्रकार के नौ पेज हैं। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। स्पीड को आप अपनी तरह से सेट कर सकते हैं और पूरा वीडियो देखोगे तो आपको फ़ायदा ज़रूर पहुंचेगा।
तो दोस्तों भारत की सहायता से भूटान में स्थापित कुल जल विद्युत परियोजना की कुल क्षमता हो गई है 2100 मेगावाट से अधिक हो गई है। भारत ने नेपाल में संस्कृत विद्यालय का उद्घाटन किया है। सॉरी दोस्तों, यह है कि भारत ने नेपाल में संस्कृत विद्यालय का उद्घाटन किया है। नाम क्या है? श्री सप्तमयी गुरुकुल संस्कृत विद्यालय। अब श्रीलंका व मालदीव दोनों रूबेला व खसरा मुक्त हो गए हैं। श्रीलंका और मालदीव दोनों देश हैं वो रूबेला और खसरा मुक्त हो गए हैं। डब्ल्यू एच ओ की बात करते हैं दोस्तों, क्यों? क्योंकि अमेरिका इससे वर्तमान में अलग हुआ है और कोविड नाइन्टीन के इस दौर में डब्ल्यू एच ओ की महत्ता बहुत ही ज़्यादा है, इसलिए इससे क्वेश्चन आने की संभावना वो है सौ परसेंट है। एक क्वेश्चन आपको डब्ल्यू एच ओ से ज़रूर देखने को मिलेगा। तो डब्ल्यू एच ओ पूरा नाम है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन और इसके कुल सदस्य देश है वो एक सौ चौरानवे हैं और इसकी स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी। हेडक्वार्टर वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है, हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसके महानिदेशक है डॉक्टर टेड्रोस एड्रेनोम, इथोपिया के हैं दोस्तों ये। डॉक्टर टेड्रोस एड्रेनोम है वो इथोपिया के हैं और उप महानिदेशक दोस्तों सौम्या स्वामीनाथन है जो भारत की है, सौम्या स्वामीनाथन भारत के है और एक दूसरे हैं जेन एलिसन। तो दोस्तों ये था अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य। अब इसका एक तुरंत ही एक मिनट के अंदर हम इसका रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपको भी याद हो जाए यहीं पर। तो दोस्तों सबसे पहले ऊपर से हम बात करते हैं क्या क्या। सबसे पहले इसने कि अमेरिका वो डब्ल्यू एच ओ से औपचारिक रूप से अलग हो गया है और इसने 45 करोड़ रुपए की 45 करोड़ डॉलर की कोई सहायता पर रोक लगा दी है जो डब्ल्यू एच ओ को इसको देनी थी। नेपाल है दोस्तों वो निम्न मध्य आय वर्ग में शामिल हो गया है, तो मतलब थोड़ा स्तर इसका बड़ा है, ये गरीब देशों से निम्न मध्य आय वर्ग में है और श्रीलंका वो थोड़ा नीचे गया है, मतलब ऊपरी मध्य आय वर्ग से निम्न मध्य आय वर्ग में शामिल हो गया है। अब इससे आगे हम बात करें तो हांगकांग की आती है। हांगकांग में चीन एक नया राष्ट्रीय सुरक्षा कानून लेकर आया था। आप सबको याद भी होगा कि उस टाइम हेडलाइन हुआ करती थी कि बहुत ही ज़्यादा विरोध प्रदर्शन किया गया था, तो अमेरिका ने हांगकांग स्वायत्तता कानून पर हस्ताक्षर किए थे। फिर आता है राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा। खाद्य सुरक्षा और पोषण की स्थिति की रिपोर्ट है 2020 की, जिसमें विश्व में लगभग 9% जनसंख्या वो भूख से प्रभावित है। और इसकी थीम क्या थी? सस्ते स्वास्थ्य आहार के लिए खाद्य प्रणालियों को बदलना। और ये वैश्विक आतंकवादी घोषित हुआ है, कौन हुआ है? मुफ्ती नूर वली महसूद। चीन का नया मंगल ग्रह के लिए मिशन है तियानवेन फेस्ट और होप है यूएई का पहला मंगल मिशन। और ये दोस्तों खाड़ी देशों का भी पहला मंगल मिशन है, इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है होप। और यूएई ने इसे नाम दिया एलएमएल। अब बात करते हैं खोलूगंचू जल विद्युत परियोजना है भारत और भूटान के मध्य 600 मेगावाट की, वर्तमान में इसकी आधारशिला रखी गई है। और मंगदेछू है वो पूरी हो चुकी है 720 मेगावाट की। इस प्रकार कुल मिला के भारत और भूटान के मध्य जो स्थापित जल विद्युत परियोजना की कुल बात करें तो 2100 मेगावाट से ज़्यादा हो गई है।
और भारत ने दोस्तों नेपाल में संस्कृत विद्यालय का उद्घाटन किया है। नाम क्या है? श्री सप्तमयी गुरुकुल संस्कृत विद्यालय। मालदीव और श्रीलंका दोनों रुबेला और खसरा से मुक्त हो गए हैं। अब डब्ल्यू एच ओ की बात करें तो डब्ल्यू एच ओ की स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी। सदस्य देश हैं एक सौ चौरानवे, हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में। और महानिदेशक हैं टेड्रोस एड्रेनोम, इथोपिया के हैं। और उप महानिदेशक दोस्तों भारत के है कौन? सौम्या स्वामीनाथन। तो दोस्तों ये फटाफट एक रिवीजन हो गया हमारा अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य का। अब बात करते हैं राष्ट्रीय परिदृश्य की, जो थोड़ा बड़ा है, मतलब तीन चार पेज में है। राष्ट्रीय परिदृश्य बहुत ही ज़्यादा बड़ा है ये इस Chronology में, और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आने की संभावना भी दोस्तों इसी में से है। बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट है ये Chronology. आपको मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि तीन या चार क्वेश्चन आपको इस महीने की Chronology से सौ परसेंट मिलेंगे। अब बात करते हैं दोस्तों राष्ट्रीय परिदृश्य में सबसे पहला टॉपिक है रीवा की मेगा सौर परियोजना देश को समर्पित कर दी है। किसने की है? वीसी के माध्यम से, मतलब वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मध्य प्रदेश के रीवा में साढ़े सात सौ मेगावाट की है दोस्तों ये दस जुलाई 2020 को प्रधानमंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मध्य प्रदेश के रीवा में 750 मेगावाट की ये सौर ऊर्जा परियोजना है जो देश को समर्पित हो गई है। और इससे बनने वाली जो बिजली है उसका लाभ मध्य प्रदेश को छिहत्तर परसेंट मिलेगा। और दोस्तों इसके अतिरिक्त मध्य प्रदेश के अतिरिक्त दोस्तों सीधा किसको गया है? दिल्ली मेट्रो को। दिल्ली मेट्रो को भी इससे बिजली मिलेगी चौबीस परसेंट। और मध्य प्रदेश के वर्तमान में सीएम है शिवराज सिंह चौहान और उपराज्यपाल, मतलब उप राज्यपाल कौन थी? उत्तर प्रदेश की राज्यपाल है दोस्तों यशोदा बेन। और इसको मध्य प्रदेश की कार्यवाहक राज्यपाल भी यही है। मध्य प्रदेश की कार्यवाहक राज्यपाल यशोदा बेन है और मध्य प्रदेश के सीएम है शिवराज चौहान। ये मतलब क्यों मैंने लिखा है यहाँ पे? क्योंकि ये सब उस उद्घाटन में शामिल हुए थे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ ये सब भी शामिल हुए थे, इसलिए मैंने इसको लिखा है। इसके अलावा ये एक फैक्ट है, क्या पता ये भी आ जाए सत्य और असत्य के में, कि प्रतिवर्ष लगभग 15.7 लाख टन कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन को ये चीज़ है वो कम करेगी। क्या कम करेगी? कि साढ़े सात सौ मेगावाट है वो बिजली सौर ऊर्जा से बनाने के कारण लगभग 15.7 लाख टन कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन को ये कम करेगी, जो 2.60 करोड़ पेड़ लगाने के बराबर है। तो दोस्तों ये बात हो गई रीवा की मेगा सौर ऊर्जा परियोजना। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, क्वेश्चन आ सकता है। कहाँ है? रीवा में है, मध्य प्रदेश में साढ़े सात सौ मेगावाट की है और इससे बिजली बनेगी उसका छिहत्तर परसेंट भाग है वो मध्य प्रदेश को मिलेगा और बाकी का चौबीस परसेंट है वो दिल्ली मेट्रो को मिलेगा। अब बात करते हैं दोस्तों आगे ध्रुवास्त्र। ध्रुवास्त्र है दोस्तों एक एंटी टैंक मिसाइल जो जिसका सफल परीक्षण है वो उड़ीसा के बालासोर में किया गया।
उड़ीसा के बालासोर में इसका सफल परीक्षण किया गया और ये नाग मिसाइल का अपग्रेडेड वर्जन है। इसकी मारक क्षमता सात किलोमीटर है और यह दागो और भूल जाओ मतलब सिद्धांत पर आधारित मिसाइल है। दागो और भूल जाओ मतलब एक बार इसको चला दो फिर भूल जाओ कि इसका जो जहाँ पे गिरनी है वहीं पे जाएगी। अगर वो दाएँ बाएँ भी इसका लक्ष्य हो जाएगा तो अपने आप ये दाएँ और बाएँ मुड़ के उसी लक्ष्य के ऊपर ये मतलब अपना मार करेगी। तो ये है दागो और भूल जाओ सिद्धांत पर आधारित मिसाइल है और इसकी मारक क्षमता वो सात किलोमीटर है। नाग मिसाइल का अपग्रेडेड वर्जन है, एंटी टैंक मिसाइल है दोस्तों, जिसका सफल परीक्षण है वो उड़ीसा के बालासोर में किया गया। अब बात करते हैं तीसरे पेज की। तीसरे पेज में है कि भारतीय नौसेना के सबसे बड़े सौर ऊर्जा संयंत्र की स्थापना हुई है। कहाँ हुई है? तीन मेगावाट का है एझिमाला, तीन मेगावाट का है एझिमाला में भारतीय नौसेना अकादमी, ये दक्षिण भारत में है। भारतीय नौसेना अकादमी दक्षिणी भारत की एझिमाला में तीन मेगावाट की सौर ऊर्जा संयंत्र का स्थापना हुई है और यह 2022 तक 100 गीगावाट सौर ऊर्जा लक्ष्य प्राप्त के भारत सरकार के नेशनल सोलर मिशन के अनुसार मतलब की गई पहल है। अब दोस्तों ये क्या चीज़ है, मैं आपको समझाता हूँ कि 2022 तक भारत ने ये टारगेट बना रखा है कि 2022 तक 100 गीगावाट सौर ऊर्जा हमको प्राप्त करनी है। मतलब सूर्य ऊर्जा से जो उत्पन्न बिजली है वो 100 गीगावाट होनी चाहिए और इसको हम नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत बोलते हैं। एक सौ पिछहत्तर गीगावाट का कुल लक्ष्य रखा है, जिसमें 100 गीगावाट तो है सौर ऊर्जा और 60 गीगावाट है पवन ऊर्जा। ये दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इनको याद रखें। डेढ़ सौ गीगावाट में सौ, सौ गीगावाट है सौर ऊर्जा, 60 गीगावाट है पवन ऊर्जा और बाकी की 10 गीगावाट उसमें मतलब बायोमास ऊर्जा ये आती है। ये सब मिला के एक सौ पिछहत्तर गीगावाट का लक्ष्य 2022 तक भारत ने रखा है। अब आते हैं अगला कि ग्रामीण क्षेत्रों में आर्थिक गतिविधियों को पटरी पर लाने के उद्देश्य से केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर 28 राज्यों के ग्रामीण स्थानीय निकायों को अनुदान के रूप में पंद्रह हजार एक सौ सत्तासी पॉइंट पचास करोड़ रुपए जारी किए हैं। अब दोस्तों इतनी बड़ी मतलब लाइन को लिखने का एकमात्र उद्देश्य यही था, इसमें तीन चार चीज़ें हैं। पहली चीज़ तो ये है कि पंद्रहवें वित्त आयोग की बात हो गई, पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन है ये आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। मेरा आज का ये क्वेश्चन है, इसका जवाब आपको कल या परसों में मेरी दूसरी क्रोनोलॉजी मतलब अगस्त के बाद में सितंबर महीने की और अक्टूबर महीने की मैं आपको करंट अफेयर है वो प्रोवाइड करवा दूंगा इस चैनल पे। तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो अब दोस्तों ये एक क्वेश्चन तो हो गया ये। दूसरा दोस्तों हम फ्लो फ्लो में क्या पता राज्य ही पूछ ले तो 28 राज्य हो गए हैं वर्तमान में, आप सबको पता भी होगा 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। दोस्तों पहले उनतीस राज्य थे और केंद्र शासित प्रदेश 7 थे, फिर 7 से 8 हुए, 8 से 9 हुए और राज्य हो गए 28। लेकिन 9 में से दमन और दीव को मिला के वापस एक बना दिया, इसलिए 28 राज्य हैं वर्तमान में और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो इसमें मतलब पंद्रह हज़ार एक सौ सत्तासी करोड़ रुपए वो स्थानीय निकायों को अनुदान के रूप में दिए हैं। किसने दिए हैं? केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने। किसकी सिफारिश पर? पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिश पर। और आपको अब पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। ग्राम पंचायतों के लिए इसमें से परसेंट है वो सत्तर से पिचासी परसेंट राशि है वो ग्राम पंचायतों को खर्च करनी है और ब्लॉक या मध्यवर्ती पंचायतों के लिए दस से पच्चीस परसेंट है और जिला पंचायतों के लिए पाँच से पंद्रह परसेंट इसमें राशि है वो खर्च करनी है। अब बात करते हैं दोस्तों आगे। सशस्त्र बलों को 300 करोड़ तक की तात्कालिक सैन्य खरीद को मंजूरी मिली है। क्यों मिली है? क्योंकि आप सबको पता होगा दोस्तों, अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं डेली तो भारत और चीन का आपस में कुछ लफड़ा चल रहा है। आप सबको इस चीज़ की जानकारी होगी। लद्दाख के अंतर्गत उस टाइम ज़्यादा चल रहा था, इसलिए सशस्त्र बलों को 300 करोड़ तक की तात्कालिक सैन्य खरीद को मंजूरी दी गई थी। मतलब बिना किसी को पूछे 300 करोड़ तक का सामान सशस्त्र बलों खरीद सकते हैं। अब फिर आता है दोस्तों, एक बहुत ही अच्छा फैक्ट है कि भारत अमेरिका में कच्चे तेल का भंडार करेगा। अमेरिका में क्यों करेगा? क्योंकि भारत है वो अमेरिका से तेल खरीदता है और अमेरिका में अगर कच्चे तेल का भंडार कर लेगा और भारत को जब ज़रूरत होगी तब अपने देश में ला सकता है। तो विश्व का तीसरा सबसे बड़ा तेल उपभोक्ता और आयातक है कौन है? भारत। दोस्तों भारत है वो विश्व का तीसरा सबसे बड़ा तेल उपभोक्ता और आयातक देश है। वर्तमान में भारत में तीन तेल रिजर्व क्षेत्र हैं, जिसमें से मतलब नौ या दस दिन का तेल है वो रिजर्व रहता है। भारत में तीन तेल रिजर्व क्षेत्र कौन कौन से हैं? विशाखापट्टनम है आंध्र प्रदेश में, मंगलोर है कर्नाटक में और एक है पांडुर कर्नाटक में। अब इसके अलावा दो क्षेत्र और घोषणा मतलब हो चुकी है कि ये बनने चालू हो गए हैं। कौन कौन से? चंडीखोल है उड़ीसा में और पांडुर है कर्नाटक में। अगर ये दोनों भी पूरे बन जाएँगे और ये पाँचों तेल रिजर्व क्षेत्र अगर स्टार्ट हो जाएँगे तो इन पाँचों में कुल बाईस दिनों का तेल है वो स्टॉक रह जाएगा। बाईस दिनों का मतलब ये है कि भारत में बाईस दिन में जितने तेल की खपत होती है उतना तेल इन पाँचों क्षेत्रों में स्टॉक हो जाएगा। इसके अलावा भारत अमेरिका में कच्चे तेल का मतलब वर्तमान में भंडार करेगा, ये चीज़ की घोषणा हो चुकी है। अब आता है दोस्तों अगली चीज़ की भारत की जम्मू कश्मीर में छः पुलों का उद्घाटन हुआ है। कि जम्मू कश्मीर में छः पुलों का उद्घाटन हुआ है सीमा सड़क संगठन मतलब बी आर ओ, इसको इंग्लिश में कहते हैं बी आर ओ। सीमा सड़क संगठन ने तैंतालीस करोड़ रुपए में प्रोजेक्ट संपर्क के तहत रिकॉर्ड समय में इनको पूरा किया है। छह पुलों को रिकॉर्ड मतलब समय में प्रोजेक्ट संपर्क के तहत तैंतालीस करोड़ रुपए में इनको सीमा सड़क संगठन ने तैयार किया है। क्यों तैयार किया है? क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था कि लद्दाख के अंतर्गत चीन के साथ लफड़ा चल रहा है भारत का, इसी के तहत छह महत्वपूर्ण पुलों का उद्घाटन किया गया है और इनका मतलब काम है वो तैंतालीस करोड़ रुपए में और रिकॉर्ड समय में पूरा हो चुका है। और प्रोजेक्ट क्या था? प्रोजेक्ट संपर्क के तहत। अब आता है दोस्तों बोइंग। बोइंग है एक अमेरिकी कंपनी जिसने भारत को सैंतीस हेलीकॉप्टर प्रदान किए हैं। प्रदान किए हैं मतलब ये है कि खरीदे हैं भारत ने तो सैंतीस हेलीकॉप्टर का जो समझौता था उसके तहत सैंतीस हेलीकॉप्टर भारत को प्रदान कर दिए हैं, जिसमें से बाईस तो थे बोइंग बोइंग ए एच चौंसठ ई अपाचे हेलीकॉप्टर, जिनको हम लड़ाकू हेलीकॉप्टर हैं, ये अपाचे हेलीकॉप्टर लड़ाकू हेलीकॉप्टर हैं, और पंद्रह है चिनूक सैन्य हेलीकॉप्टर जो परिवहन का काम करते हैं। अब परिवहन का मतलब ये है कि जैसे आप चीन के साथ लफड़ा चल रहा है तो अगर वहाँ पे ऊँची ऊंचाई वाले इलाकों में अगर किसी मिसाइल की तैनाती करनी है या किसी मतलब कुछ भी चीज़ लेना नहीं है, चाहे आप सैनिकों की बात करो या और किसी चीज़ की, तो वो है कि चिनूक सैन्य हेलीकॉप्टर के द्वारा वहाँ पे परिवहन उनका किया जा सकता है आसानी से। तो पंद्रह तो हो गए परिवहन के काम के लिए चिनूक, और बाईस हैं बोइंग अपाचे हेलीकॉप्टर जो लड़ाकू विमान है। ये दोस्तों आपको याद रखना है, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं करंट के। तो बोइंग कंपनी है कहाँ की है? अमेरिका की है। फिर आती है बात प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज का विस्तार पाँच माह के लिए कर दिया गया है, क्योंकि आप सबको पता होगा कि दोस्तों ये कौन सी योजना है कि मतलब पाँच किलो गेहूँ के स्थान पे अब दस किलो गेहूँ मिलता है जो नवंबर तक मिलेगा। इसके अलावा एक के जी चना है वो भी निःशुल्क आपको दिया जा रहा है, आपको नहीं सॉरी दोस्तों, मतलब इस योजना के तहत दिया जा रहा है लाभार्थियों को। किसको दिया जा रहा है? राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम दो हज़ार तेरह। ये क्वेश्चन भी दोस्तों बहुत बार एग्जाम में आता है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 है कि सभी लाभार्थियों को एक के जी चना वो निःशुल्क दिया जाएगा। और नवंबर तक दोस्तों, जुलाई में मतलब जुलाई की करंट की हम बात करें तो जुलाई से नवंबर तक पाँच महीने हो गए। फिर आता है दोस्तों उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 वर्तमान में लागू हो गया है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 लागू कब हुआ? 20 जुलाई 2020 को लागू हुआ। ये दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कब लागू हुआ? 20 जुलाई 2020 को। और चौंतीस साल बाद इसमें मतलब कोई संशोधन हुआ है। पहला उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के बाद दो हज़ार उन्नीस में ये आयुक्त आया था और 20 जुलाई 2020 को ये लागू हुआ। अब उपभोक्ता किसी भी उपभोक्ता न्यायालय में मामला दर्ज करा सकता है, मतलब इसमें नया अमेंडमेंट यही हुआ है कि सबसे इम्पोर्टेंट अमेंडमेंट ये है कि अब उपभोक्ता वो किसी भी उपभोक्ता न्यायालय में अपना मामला वो दर्ज करा सकता है। बात करते हैं दोस्तों आगे आर्थिक परिदृश्य, मतलब इसकी बात हम सबसे पहले इसको मतलब रिपीट कर लें ताकि याद हो जाए हमारे यहाँ ही। तो दोस्तों यहाँ से हम शुरुआत करते हैं, ये रहा राष्ट्रीय परिदृश्य में सबसे पहले हमने बात की रीवा की मेगा सौर ऊर्जा परियोजना की, जिसमें क्या है कि साढ़े सात सौ मेगावाट की योजना है और जिसमें से बिजली मिलेगी वो मध्य प्रदेश को छिहत्तर परसेंट और दिल्ली मेट्रो को चौबीस परसेंट। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और उत्तर प्रदेश की राज्यपाल है यशोदा बहन, लेकिन यशोदा बहन है वो मध्य प्रदेश की कार्यवाहक राज्यपाल का काम भी यही है। और प्रतिवर्ष पंद्रह पॉइंट सात लाख टन सी ओ टू के उत्सर्जन को ये चीज़ कम करेगी। ध्रुवास्त्र क्या है? एंटीटेक मिसाइल है जिसका सफल परीक्षण ओडिशा के बालासोर से हुआ। यह नाग मिसाइल का अपग्रेडेड वर्जन है, सात किलोमीटर इसकी मारक क्षमता है और दागो और भूल जाओ के सिद्धांत पर यह आधारित है। इसके आगे है भारतीय नौसेना के सबसे बड़े सौर ऊर्जा संयंत्र की स्थापना हुई है कहाँ? दक्षिणी राजस्थान, दक्षिणी भारत में। भारतीय नौसेना अकादमी एझिमाला, एझिमाला तीन मेगावाट का ये सौर ऊर्जा संयंत्र है। किसके तहत हुई है? ये हुई है 2022 तक भारत को 100 गीगावाट सौर ऊर्जा मतलब उत्पादन का लक्ष्य रखा है भारत ने नेशनल सोलर मिशन, इसके तहत तीन मेगावाट का नौसेना अकादमी में भी मतलब सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया गया है। और कुल लक्ष्य मैं बात करूँ तो एक सौ पिछहत्तर गीगावाट का है, जिसमें 100 गीगावाट सौर ऊर्जा है, 60 गीगावाट पवन ऊर्जा है, 10 गीगावाट बायोमास ऊर्जा है और 5 गीगावाट भूतापीय ऊर्जा है इसमें दोस्तों लक्ष्य। फिर आती है बात की ग्रामीण क्षेत्रों में पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर 28 राज्यों के ग्रामीण स्थानीय निकायों को लगभग पंद्रह हज़ार एक सौ सत्तासी करोड़ रुपए हैं वो जारी किए हैं, जिसमें से ये मतलब पूछे जाने की संभावना कमी है कि कहाँ पे सत्तर परसेंट पचहत्तर परसेंट। इसके अलावा बात है सशस्त्र बलों को 300 करोड़ रुपए तक की तत्कालिक सैन्य खरीद को मंजूरी दे दी है। भारत अमेरिका में कच्चे तेल का भंडार करेगा और भारत विश्व का तीसरा सबसे बड़ा तेल उपभोक्ता और आयातक देश है। वर्तमान में भारत में तीन तेल रिजर्व क्षेत्र हैं, विशाखापट्टनम, पांडूर, मंगलोर और दो क्षेत्रों की घोषणा हो चुकी है, बनना मतलब काम करना शुरू हो चुका है, चंडीखोल उड़ीसा में है, पांडूर कर्नाटक में। और इन सब पांचों को बन जाने के बाद लगभग बाईस दिनों का स्टॉक है वो भारत में हो जाएगा। फिर आता है दोस्तों आगे कि डिजिटल शिक्षा पर प्रज्ञाता दिशा निर्देश जारी। इसके बाद हमने उस टाइम मतलब छोड़ दिया था। डिजिटल शिक्षा पर प्रज्ञाता दिशा निर्देश जारी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रज्ञाता क्या है? प्रज्ञाता दिशा निर्देश है वो डिजिटल शिक्षा के आठ चरणों, आठ चरण कौन कौन सी? योजना, समीक्षा, व्यवस्था, मार्गदर्शन, बात, असाइन, ट्रैक और सराहना, जिसको हम इंग्लिश में कहें तो प्रज्ञाता देख लें आप कि पी से प्लान, रिव्यू, अरेंज, गाइड, याक या टॉक, असाइन, ट्रैक और अप्रिशिएट। तो इनका सबका पहला पहला अक्षर लेकर प्रज्ञाता बन गया। तो प्रज्ञाता क्या है? ये चरण डिजिटल शिक्षा की योजना और कार्यान्वयन का मार्गदर्शन करते हैं। मतलब डिजिटल शिक्षा में आठ चरण के लिए डिजिटल शिक्षा पर प्रज्ञाता दिशा निर्देश जारी किए हैं किसने? भारत के पोखरियाल निशंक ने ये मतलब चीज जारी की है डिजिटल शिक्षा पर प्रज्ञाता। आप प्रज्ञाता नाम ध्यान में रखें। और ये बात है डिजिटल शिक्षा के आठ चरणों की। ये चीज़ अगर क्वेश्चन आए तो आप ध्यान में रखना। प्रज्ञाता डिजिटल शिक्षा की योजना और कार्यान्वयन के लिए मार्गदर्शन करते हैं प्रज्ञाता, और इसमें आठ चरण है, कुल आठ चरण है। अब बात करें दोस्तों आगे, ये जम्मू कश्मीर के छह पुलों का उद्घाटन किया है, बीआरओ ने बनाई है रिकॉर्ड समय में। प्रोजेक्ट संपर्क के तहत बोइंग ने भारत को सैंतीस हेलीकॉप्टर दिए हैं, जिसमें से बाईस तो हैं अपाचे और पंद्रह हैं चिनुक। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण पैकेज का विस्तार हो गया है पाँच माह तक, नवंबर महीने तक 2013 के जो लाभार्थी हैं उनको एक किलो चना है वो भी निःशुल्क दिया जाएगा। फिर बात करते हैं उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019, जिसको लागू किया 20 जुलाई 2020 को, चौंतीस साल के बाद कोई नया कानून आया इसमें। फिर लेसेंट जनरल के अनुसार भारत 2048 तक सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश होगा। ये दोस्तों कुछ मतलब इतने इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने डाल दी, क्या पता आ जाए। भारतीय रेलवे ने खुद को जीरो कार्बन उत्सर्जन करने वाले जन परिवहन नेटवर्क में बदलने का लक्ष्य 2030 तय किया है। दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि भारतीय रेलवे ने 2030 तक ये कार्बन उत्सर्जन को जीरो करने का लक्ष्य लिया है। कब तक लिया है? 2030 तक। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वर्तमान समय में कोविड को देखते हुए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये मान के चलो आप 100 परसेंट एग्जाम में ये छप गया है, आपको याद होना चाहिए कि भारतीय रेलवे ने कितना लक्ष्य, कौन से साल को लक्ष्य बनाया है? 2030 को जीरो कार्बन उत्सर्जन करने के लिए। भारत ड्रोन डीआरडीओ द्वारा विकसित चीन सीमा पर निगरानी करने के लिए भारत ड्रोन है वो डीआरडीओ के द्वारा बनाया गया है।
दोस्तों एक क्वेश्चन ये भी अच्छा है कि हिमाचल प्रदेश हर घर में एलपीजी गैस देने वाला पहला राज्य बना है। कौन सा बना है? हिमाचल प्रदेश है, वो हर घर में एलपीजी गैस कनेक्शन देने वाला पहला राज्य है। फिर है महाजॉब्स पोर्टल, महाराष्ट्र में उद्योगपतियों और नौकरी चाहने वालों को जोड़ने के लिए पोर्टल लॉन्च किया है। किसने लॉन्च किया है? महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने। क्या लॉन्च किया है? महाजॉब्स लॉन्च। फिर है विश्व का दूसरे सबसे बड़ा डाटा सेंटर महाराष्ट्र के मुंबई के पनवेल में स्थापित। दोस्तों बहुत ही अच्छा टॉपिक है, ये भी बहुत ही अच्छा मतलब है। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा डाटा सेंटर कहाँ है? महाराष्ट्र के मुंबई के पनवेल में। एशिया का सबसे बड़ा है, जबकि विश्व का दूसरा सबसे बड़ा डाटा सेंटर। और दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में बताना है राजस्थान का सबसे बड़ा डाटा सेंटर कहाँ है। तो ये थी दोस्तों हमारा राष्ट्रीय परिदृश्य। अब बात करते हैं आर्थिक परिदृश्य की। ये छोटा सा ही है, अब मतलब सभी छोटे छोटे टॉपिक हैं, आप धैर्य बनाए रखें, आपको बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा। इस वीडियो को आप देखोगे, एक बार रिवीजन करें, सौ परसेंट आपका क्वेश्चन आने वाला गलत नहीं होगा, ये मेरी आपसे गारंटी है। फिर दोस्तों आर्थिक परिदृश्य में बात करूँ तो मिजोरम में जोरम मेगा फूड पार्क का उद्घाटन किया है। मिजोरम में जोरम मेगा फूड पार्क, ये दोस्तों मेगा फूड वाले पार्क वाले क्वेश्चन बहुत आते हैं, इसलिए आप ध्यान में रखें क्वेश्चन कैसे आएगा कि जोरम मेगा फूड पार्क है वो कहाँ बना है? मिजोरम। अब देखिए यहाँ पे आपको ट्रिक भी मिल जाएगी, जोरम और मिजोरम, इसलिए कंफ्यूज नहीं होना है, जोरम मिजोरम। गूगल की भारत में 10 अरब डॉलर निवेश की घोषणा की है। गूगल के सीईओ हैं सुंदर पिचाई, जो भारत के निवासी थे, मतलब जिनका जन्म भारत में होता है, वर्तमान में अमेरिका में रहते हैं। गूगल की भारत में ये दोस्तों पाँच से सात, आने वाले पाँच से सात वर्षों में दस अरब डॉलर के निवेश की घोषणा की है। अमेरिका लगातार दूसरे वर्ष 2019-20 में भी भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार बना और भारत के पक्ष में। अब दोस्तों ये क्या चीज़ है समझने वाली चीज़ इसमें कि भारत अमेरिका है वो लगातार दूसरे वर्ष भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार बना है। वो जो भारत के पक्ष में मतलब ये है कि भारत में व्यापार घाटा वो नहीं होता है भारत को, भारत यहाँ से आयात कम करता है और अमेरिका को निर्यात ज़्यादा करता है, इसलिए अमेरिका और भारत वो लगातार दूसरे साल सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार बना है। इससे पहले चीन 2013-14 से लेकर 2017-18 तक भारत का साझेदार रहा था, लेकिन चीन में दोस्तों भारत के पक्ष में न होकर चीन के पक्ष में ये व्यापार होता था, क्योंकि भारत यहाँ चीन से आयात ज़्यादा करता है और निर्यात चीन को कम करता है। फिर बात करें दोस्तों, अगर चीन से पहले भी आपको पूछ ले तो उससे पहले थे संयुक्त अरब अमीरात, लेकिन इतनी पहले की हमें ध्यान में नहीं रखनी है, हमें सिर्फ करंट चीज़ें चाहिए। अमेरिका है वो वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार है। अब दोस्तों ब्रिटेन में एफडीआई मतलब ब्रिटेन में प्रत्यक्ष विदेशी निवेश में भारत दूसरे स्थान पर है। ब्रिटेन में सबसे ज़्यादा विदेशी निवेश है वो अमेरिका करता है, उसके बाद भारत का स्थान दूसरा है ब्रिटेन में। फिर बात करते हैं आगे, बैंकों को पुनर्वित्त पोषण के लिए नाबार्ड ने 5000 करोड़ रुपए दिए। जियो देश में 5G network है वो शुरू करेगा। रोशनी नाडर एच टेक्नोलॉजी की चेयरपर्सन का पदभार इन्होंने वर्तमान में संभाला है। भारत की सबसे धनी महिला है और 2019 की जो फोर्ब्स ने जो सबसे ताकतवर महिलाओं की सूची जारी की थी उसमें इनका चौवनवा स्थान मिला था। दोस्तों इंपॉर्टेंट है रोशनी नाडर फोर्ब्स की सबसे ताकतवर महिलाओं में चौवनवा स्थान मिला था, भारत की सबसे धनी महिला है और एच टेक्नोलॉजी की चेयरपर्सन का पदभार भी इन्होंने संभाला है। और इससे इंपॉर्टेंट जियो देश में मतलब 5G network शुरू करेगा, बैंकों को पुनर्वित्त पोषण के लिए नाबार्ड ने 5000 करोड़ रुपए प्रदान किए हैं। दोस्तों क्वेश्चन एक तीसरा क्वेश्चन आ रहा है, नाबार्ड की स्थापना कब हुई? ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जामों में आता है, आपको कमेंट बॉक्स के अंदर इसका आंसर जरूर बताना है। <clears throat> अब बात करते हैं दोस्तों आगे, एल्कोहल आधारित हैंड सैनिटाइजर पर 18% जीएसटी लगाई जाती है। दोस्तों ये क्यों क्वेश्चन आने की संभावना क्यों है, ये तो आप सब समझ गए होंगे, क्योंकि सैनिटाइजर है वो कोविड के इस्तेमाल बहुत किया जाता है, कोविड के मद्देनज़र कि हाथों को सैनिटाइजर से आप साफ करें, तो इसी के मद्देनज़र ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है कि एल्कोहल आधारित हैंड सैनिटाइजर पर है वो 18% जीएसटी लगाई जाती है। आत्मनिर्भर भारत अभियान, दोस्तों एक क्वेश्चन डेफिनेटली राजस्थान पुलिस हो या फिर पटवारी हो या फिर आगे आने वाले किसी भी एग्जाम में एक क्वेश्चन डेफिनेटली आत्मनिर्भर भारत अभियान से आएगा। आप लिख के ले लो, आपको पूरा याद करना है ये आत्मनिर्भर भारत अभियान। इसकी घोषणा कब हुई थी? 12 मई 2020 को 20 लाख करोड़ रुपए की घोषणा के साथ। मतलब आत्मनिर्भर भारत अभियान की घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 12 मई 2020 को 20 लाख करोड़ रुपए के साथ इसकी घोषणा की थी और यह पैकेज भारत की जीडीपी का 10% है। आत्मनिर्भर भारत अभियान का दोस्तों संकीर्ण अर्थ कह लो या अर्थ कह लो कि अन्य देशों के साथ है आयात निर्यात पर भारत है वो निर्भर न हो, मतलब अन्य देशों के साथ आयात और निर्यात पर भारत का निर्भरता वो कम हो, आत्मनिर्भर भारत का अभियान का यही अर्थ है। और इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक नारा दिया था vocal for local, vocal for local का नारा है वो भी आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत ही दिया गया था। इसकी स्थापना हुई थी 12, मतलब इसकी घोषणा हुई थी 12 मई 2020 को 20 लाख करोड़ रुपए की घोषणा के साथ ही इसकी घोषणा हो गई थी। अब बात करते हैं दोस्तों इसके बारे में और भी फैक्टों की। आत्मनिर्भर भारत अभियान के मुख्य उद्देश्य क्या है? आपूर्ति श्रृंखला को सुधारना। आपूर्ति श्रृंखला को सुधारना इसका बहुत ही मोस्ट इंपोर्टेंट पहला उद्देश्य, प्रमुख उद्देश्य है कि आपूर्ति श्रृंखला को सुधारना, कृषि क्षेत्र की स्थिति में सुधार करना, कर व्यवस्था को तार्किक करना, उत्तम आधारभूत संरचना तैयार करना, सूक्ष्म मानव संसाधन, मजबूत वित्तीय व्यवस्था और निवेश में वृद्धि करना, बिना गारंटी के ऋण प्रदान करना, ये सब इसके मुख्य उद्देश्य हैं आत्मनिर्भर भारत अभियान, जिसकी घोषणा 12 मई 2000, सॉरी दोस्तों 12 मई नहीं है, हाँ 12 मई है दोस्तों, भूल गया था मैं, 12 मई 2020 को 20 लाख करोड़ रुपए के साथ इनकी घोषणा हुई। आत्मनिर्भर भारत अभियान 12 मई 2020 आपको याद रखना है, बोलना नहीं है दोस्तों मेरी तरह।
इसके प्रमुख मुख्य उद्देश्य हैं, ये क्वेश्चन आ सकता है। इसके अलावा पीएम ने इस अभियान के सफल होने के लिए पाँच महत्वपूर्ण स्तंभ बताए हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अर्थव्यवस्था, आधारभूत ढांचा, तंत्र या व्यवस्था, व्यावसायिक जननांकिकी और मांग। अब दोस्तों व्यावसायिक जननांकिकी में एक अलग फैक्ट ये है कि भारत में लगभग पैंसठ परसेंट आबादी है वो युवा है। दोस्तों इसमें पाँच महत्वपूर्ण स्तंभों में छठा स्तंभ अपने आप डाल देगा और आपको पूछ लेगा कि कौन सा शामिल नहीं है। आपको कन्फ्यूजन बिल्कुल नहीं लेनी है, आपको ये चीज़ रट के जाना है। आत्मनिर्भर भारत अभियान से एक क्वेश्चन डेफिनेटली आने वाला है। अब दोस्तों प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसमें चार संसाधन बताए हैं। कौन कौन से बताए हैं? भूमि, श्रम, तरलता और कानून। भूमि है लैंड, श्रम है लेबर, तरलता है लिक्विडिटी और कानून हो गया लो। तो इन्हें फोर एल साधन बताया, मतलब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इन सभी चारों को फोर एल साधन बताया। इनके बिना किसी भी अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर नहीं बनाया जा सकता। इस अभियान के तहत की गई घोषणा महानरेगा मनरेगा की बजट में वृद्धि, एमएसएमई को तीन लाख करोड़ का पैकेज। अब एमएसएमई क्या है दोस्तों? सूक्ष्म मध्यम व लघु उद्योग को इंग्लिश में कहते हैं एमएसएमई। इसको तीन लाख करोड़ का पैकेज दिया गया है और एमएसएमई को फंड्स ऑफ फंड्स का प्रावधान किया गया है। एमएसएमई में फंड्स ऑफ फंड्स का प्रावधान किया गया है और एमएसएमई के कुटीर उद्योगों को बीस हजार करोड़ का पैकेज दिया है। सरकारी कंपनियों में जो शेष भुगतान है एमएसएमई का, उसको पैंतालीस दिन में करना है। और इसके अलावा एक और बात करूं तो एनबीएफसी को तीस हज़ार करोड़ की तरलता योजना इसने दी है। तो दोस्तों ये तहत की गई घोषणा है, सबसे इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो घोषणा थी वो मैंने इसमें इंक्लूड की है। इसके अलावा इसके संबंधित मैं अलग से क्वेश्चन लेकर आऊँगा भारत अभियान पे, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इससे एक क्वेश्चन तो डेफिनेटली आएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आ सकते हैं तो दो भी आ सकते हैं। आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मैं बार बार कह रहा हूँ, आपको पूरा याद करना है। फिर आता है दोस्तों राजस्थान का परिदृश्य। इससे पहले हम आर्थिक परिदृश्य को एक बार रिवीजन कर लेते हैं तुरंत तेज गति के साथ। तो दोस्तों इसमें सबसे पहले कि मिजोरम में जोरम मेगा फूड का उद्घाटन किया गया है। गूगल की भारत में लगभग 10 अरब डॉलर निवेश की घोषणा की है। अमेरिका भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक साझेदार बना है लगातार दूसरे साल। ब्रिटेन में एफडीआई में भारत दूसरे स्थान पर है। बैंकों के पुनर्वित्त पोषण के लिए नाबार्ड ने लगभग पाँच हज़ार करोड़ रुपए दिए हैं। जियो देश में फाइव जी नेटवर्क शुरू करेगा। रोशनी नाडर क्या है? रोशनी नाडर है एच सी एल टेक्नोलॉजी की चेयरपर्सन है। इसके अलावा भारत की सबसे धनी महिला भी है। इसके अलावा फोर्ब्स की सबसे ताकतवर महिलाओं में इनको चौवनवां स्थान मिला था। इसके अलावा हम बात करें तो अल्कोहल आधारित हैंड सैनिटाइजर पर अठारह परसेंट जी एस टी लगाए जाते हैं। फिर आता है आत्मनिर्भर भारत अभियान, जो इस वीडियो का बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आत्मनिर्भर भारत अभियान की घोषणा वो बारह मई दो हज़ार बीस को हुई थी बीस लाख करोड़ रुपए के साथ, जो भारत की जीडीपी का दस परसेंट है। आत्मनिर्भर भारत अभियान का अर्थ होता है आयात निर्यात पर निर्भर न होना, दूसरे देशों के आयात निर्यात पर निर्भर न होना। और इसमें भारत के नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री ने नारा दिया था वोकल फॉर लोकल। अब बात करें इससे अलग आत्मनिर्भर भारत अभियान के मुख्य उद्देश्य क्या था? सबसे मेन उद्देश्य था आपूर्ति श्रृंखला को सुधारना, कृषि क्षेत्र में स्थिति को सुधारना, कर व्यवस्था को तार्किक करना, उत्तम आधारभूत संरचना तैयार करना, सूक्ष्म मानव संसाधन, मजबूत वित्तीय व्यवस्था और निवेश में वृद्धि करना। पीएम ने इस योजना के सफल होने के लिए पाँच महत्वपूर्ण स्तंभ बताए। कौन कौन से स्तंभ थे? अर्थव्यवस्था, आधारभूत ढांचा, व्यवसायिक जननांकिकी, तंत्र या व्यवस्था और मांग। और पीएम ने चार संसाधन भी बताए। अब संसाधन फोर एल, संसाधन है फोर एल। अब फोर एल से आप कंफ्यूज नहीं होगे, मतलब स्तंभों में फोर एल नहीं घुसाओगे, क्योंकि फोर एल याद कर लो आप, तो फोर एल है संसाधन। एल से हो जाएगा लैंड, एक एल से हो जाएगा लेबर, एक एल से हो जाएगा लो और एक एल से हो जाएगा लिक्विडिटी। अब इसमें मतलब अभियान के तहत की गई घोषणा क्या थी? मनरेगा की बजट में इन्होंने वृद्धि की है, एमएसएमई को तीन लाख करोड़ रुपए का पैकेज दिया है और एमएसएमई को ही फंड्स ऑफ फंड्स का प्रावधान किया है। एमएसएमई के तहत कुटीर उद्योगों को बीस हजार करोड़ का पैकेज दिया है और सरकारी कंपनियों में अगर कोई शेष भुगतान है एमएसएमई को पैंतालीस दिन में करना है। इसके अलावा एनबीएफसी को तीस हजार करोड़ की तरलता योजना भी इन्होंने प्रदान की है। अब दोस्तों बात करते हैं राष्ट्रीय राजस्थान परिदृश्य की। तो राजस्थान परिदृश्य में कुछ खास नहीं है, बहुत ही छोटा सा है ये। तो अब सुरेंद्र अवाना, दोस्तों सुरेंद्र अवाना है वो जयपुर के निवासी हैं। इनको हल्दर ऑर्गेनिक फार्मर राष्ट्रीय अवार्ड 2019 दिया है। ऑर्गेनिक फार्मर से संबंधित है, इसलिए मैंने इनको इस वीडियो में इनको इंक्लूड किया है, वरना इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन ऑर्गेनिक फार्मर से संबंधित आ सकता है। सुरेंद्र अवाना हल्दर ऑर्गेनिक फार्मर राष्ट्रीय अवार्ड 2019। पैंतीस लाख जरूरतमंद परिवारों को एक हज़ार रुपये की अनुग्रह राशि दी जाएगी। अब अनुग्रह राशि जरूरतमंद परिवार कौन कौन से हैं? बीपीएल है, स्टेट बीपीएल है, अंत्योदय आदि परिवार हैं, उनको पैंतीस लाख परिवार होते हैं टोटल, इनको एक हज़ार रुपये की अनुग्रह राशि वो दी जाएगी। उद्योगों की स्थापना के लिए दोस्तों वन स्टॉप शॉप प्रणाली लागू, ये दोस्तों इंपॉर्टेंट है। उद्योगों की स्थापना के लिए वन स्टॉप शॉप प्रणाली लागू की है। अज्ञात वाहन से सड़क दुर्घटना में मृत्यु होने पर दो लाख रुपए की सहायता और घायल होने पर पचास हजार रुपए की सहायता वो दी जाएगी। अज्ञात वाहन से सड़क दुर्घटना में मृत्यु होने पर दोस्तों दो लाख रुपए की, पहले ये पंद्रह हजार रुपये थी, नहीं सॉरी दोस्तों पच्चीस हजार रुपये थी, इसको बढ़ाकर आप कर दिया दो लाख रुपए। दोस्तों राजस्थान के परिदृश्य में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि राजस्थान से राज्यसभा में जो निर्वाचित सदस्य हैं, तीन सदस्य जिनकी जुलाई में मतलब इन्होंने शपथ ली थी, कौन कौन थे? के सी वेणुगोपाल, राजेंद्र गहलोत और नीरज डांगी। अब राजेंद्र गहलोत तो थे बीजेपी से और के सी वेणुगोपाल और नीरज डांगी थे कांग्रेस से। ये दोस्तों इंपॉर्टेंट है। और दूसरी चीज़ इंपॉर्टेंट है कि राजस्थान का पहला प्लाज्मा बैंक है वो एसएमएस जयपुर में बनेगा। और विधानसभा में जो समितियां हैं दोस्तों उनके अध्यक्ष कौन कौन है, ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जनलेखा समिति के अध्यक्ष हैं गुलाबचंद कटारिया, प्राकलन समिति क के अध्यक्ष हैं राजेंद्र पारिक और प्राकलन समिति ख के अध्यक्ष हैं दयाराम। इसके अलावा दोस्तों दो बुक हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगी मेरे को ये बुक, कि आर्थिक अपराध तथा पुलिस, क्योंकि पुलिस की, राजस्थान पुलिस की एग्जाम है तो मेरे को ये इंपॉर्टेंट लगेगी क्या पता क्वेश्चन आ सकता है। आर्थिक अपराध और पुलिस जो पुस्तक है उसके लेखक हैं डॉक्टर जालिम सिंह, हेड कांस्टेबल हैं डॉक्टर जालिम सिंह, जिनके द्वारा पुस्तक लिखी गई है आर्थिक अपराध और पुलिस। अब पुलिस जालम, अब दोस्तों ये नाम आप ट्रिक बना लेंगे, पुलिस जालिम आर्थिक अपराध और पुलिस पुस्तक के लेखक कौन है? डॉक्टर जालम सिंह, हेड कांस्टेबल है। एक है मेरा युद्ध कैंसर विरुद्ध, इस ये पुस्तक है डॉक्टर जसवंत सिंह राठी के द्वारा लिखी गई है। मेरा युद्ध कैंसर के विरुद्ध, मेरा युद्ध कैंसर विरुद्ध पुस्तक है जसवंत सिंह की। क्यों है दोस्तों इंपॉर्टेंट? क्योंकि इस पुस्तक का विमोचन है वो राजस्थान के सीएम गहलोत जी के द्वारा किया गया है, इसलिए ये पुस्तक वो इम्पोर्टेंट हो जाती है। फिर एक शुद्ध के लिए युद्ध अभियान, शुद्ध के युद्ध अभियान, दूध व दूध से बने उत्पादों को शुद्ध प्राप्त करने हेतु दोस्तों ये अभियान चलाया गया था दोस्त जुलाई के अंतर्गत, शुद्ध के लिए युद्ध अभियान। तो यही था दोस्तों राजस्थान के परिदृश्य में। एक मिनट में तुरंत इसका रिवीजन कर लेते हैं। सुरेंद्र अवाना को हल्दर ऑर्गेनिक फार्मर राष्ट्रीय अवार्ड 2019 दिया है। पैंतीस लाख जरूरतमंद परिवारों को एक लाख रुपए की अनुग्रह, एक हजार रुपए की अनुग्रह राशि दी जाएगी उद्योगों की स्थापना के लिए। वन स्टॉप शॉप, दोस्तों शॉप है ये चीज़ इसमें ध्यान में रखना, वन स्टॉप शॉप है यहाँ पे, वन स्टॉप शॉप प्रणाली लागू की है। अज्ञात वाहन से मतलब दुर्घटना होने पर, मृत्यु होने पर दो लाख रुपए और घायल होने पर पचास हजार रुपए की सहायता दी है। और राजस्थान से राज्यसभा में निर्वाचित होने वाले सदस्य तीन है, कौन कौन? के सी वेणुगोपाल, राजेंद्र गहलोत और नीरज डांगी, जिसमें से राजेंद्र गहलोत हैं बीजेपी के और बाकी के दो हैं कांग्रेस से। राजस्थान का पहला प्लाज्मा बैंक का वो एसएमएस जयपुर में बनेगा। विधानसभा में जनलेखा समिति के अध्यक्ष हैं गुलाबचंद कटारिया और जन प्राकलन समिति के अध्यक्ष हैं राजेंद्र पारीक, प्राकलन समिति के अध्यक्ष हैं दयाराम। आर्थिक अपराध और पुलिस पुस्तक के लेखक हैं डॉक्टर जालम सिंह जो हेड कांस्टेबल हैं। और शुद्ध के लिए युद्ध अभियान है, दूध व दूध से बने उत्पादों को शुद्ध प्राप्त करने के लिए ये अभियान चलाया गया था। और मेरा युद्ध कैंसर विरुद्ध पुस्तक डॉक्टर जसवंत सिंह राठी के द्वारा लिखी गई थी। अब दोस्तों बात करते हैं खेल परिदृश्य की। तो खेल परिदृश्य में भी कुछ खास हुआ नहीं था, क्योंकि आप सबको पता है कि खेल तो कोरोना के टाइम चल ही नहीं रहे थे। अभी वर्तमान समय में थोड़े बहुत खेल चल रहे हैं। आईपीएल से आपका एक क्वेश्चन आ सकता है, आईपीएल से आपको एकदम से ध्यान में मतलब एकदम से रट कर जाना है आईपीएल को, आईपीएल से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। तो आईसीसी टी बीस वर्ल्ड कप है वो स्थगित हो चुका है, जो ऑस्ट्रेलिया में होना था नवंबर महीने में, लेकिन इसको स्थगित कर दिया गया है। और नितिन मेनन आईसीसी एम्पायरों के एलिट पैनल में शामिल हैं और ये नितिन मेनन वो तीसरे भारतीय हैं। इससे पहले दो भारतीय कौन कौन थे? एक तो था श्रीनिवास वेंकट राघवन, दूसरे थे सुंदरम रवि। अब दोस्तों खेलो इंडिया युवा खेलों की मेजबानी चौथा चरण है 2021 में होगा, जिसकी मेजबानी करेगा हरियाणा। 2018 में इनकी शुरुआत हुई थी खेलो इंडिया युवा खेलों की, 2018 में दिल्ली में हुई थी, 2019 में महाराष्ट्र के पुणे में, और तीसरा होता 2020 के असम के गुवाहाटी में, और चौथा चरण है वो होगा 2021 में हरियाणा में। ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है। फिर आते हैं नियुक्तियाँ। तो नियुक्तियाँ में दोस्तों है अशोक लवासा, एशियाई विकास बैंक का उपाध्यक्ष इनको बनाया है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि अशोक लवासा बहुत ही चर्चित व्यक्ति रहे, आप सबको पता होगा कि चुनाव में इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण खबरों में ये रहते थे।
अशोक लवासा, इसलिए ये इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। एशियाई विकास बैंक का इनको उपाध्यक्ष बनाया है। हेडक्वार्टर एशियाई विकास बैंक का हेडक्वार्टर है माड्यूलांग फिलीपींस में, माड्यूलांग फिलीपींस में। और इनका अध्यक्ष है एशियाई विकास बैंक का अध्यक्ष कौन है? मात्सुक अस्कावा, मात्सुग अस्कावा। अब यहाँ से आपको याद हो जाएगा लवासा अस्कावा, लवासा अस्कावा, मतलब राइमिंग मिल रही है ना, लवासा अस्कावा। इसलिए एशियाई विकास बैंक का हेडक्वार्टर है फिलीपींस में और अध्यक्ष है मात्सुक अस्कावा। जीन कैस्टेक्स फ्रांस के पीएम बने हैं। दोस्तों क्यों इंपॉर्टेंट है फ्रांस वाली चीज़? क्योंकि फ्रांस से अभी राफेल हैं वो भारत देश में आए हैं, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट बन जाती है कि रिलेटेड में आदमी पूछ सकता है क्वेश्चन। इसलिए जीन कैस्टेक्स है फ्रांस के पीएम और इमैनुअल मैक्रो है फ्रांस के राष्ट्रपति। जीन कैस्टेक्स पीएम और इमैनुअल मैक्रो फ्रांस के राष्ट्रपति। अब बात आती है आगे पुस्तक हैं दोस्तों, ये दो पुस्तक हैं, a song of India Ruskin Bond की पुस्तक है, a song of India, a song of India Ruskin Bond, और future of higher education nine mega trends. दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पुस्तक का विमोचन भारत के उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने किया था। ये पुस्तक लिखी गई है पट्टाभिराम, सी ए वी पट्टाभिराम। क्या पुस्तक का नाम क्या है? Future of higher education, future of higher education ये आप याद रख रहे हैं, future of higher education nine mega trends या नौ mega trends, C A V Pattabhiram, a song of India Ruskin Bond की। जीन कैस्टेक्स कौन है? फ्रांस के नए पीएम बने हैं। इमैनुअल मैक्रो फ्रांस के राष्ट्रपति हैं। अशोक लवासा एशियाई विकास बैंक के उपाध्यक्ष बने हैं और इसका अध्यक्ष है मात्सुक अस्कावा और हेडक्वार्टर है फिलीपींस में। दोस्तों ये चीज़ हमने हो गई है, रिवीजन भी कर ली है। अब बात करते हैं आगे। प्रवासी रोजगार ऐप है वो दोस्तों सोनू सूद ने लॉन्च किया था। प्रवासी रोजगार ऐप आप सबको पता होगा कि कोरोना के टाइम जब मुंबई से बहुत ही ज़्यादा प्रवासी हैं वो जो रोजगार प्राप्त मतलब वहाँ पे रोजगार करते थे, वो जब सब कुछ लॉकडाउन हो गया तो अपने राज्य में जाने के लिए पैदल ही चल गए थे। उस टाइम सोनू सूद ने उनकी बहुत हेल्प की थी और प्रवासी रोजगार ऐप भी सोनू सूद ने ही लॉन्च किया था। अब आता है पीएम स्वनिधि योजना, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। स्ट्रीट वेंडर्स को दस हज़ार का ऋण दिया जाएगा। पीएम स्वनिधि योजना के तहत स्ट्रीट वेंडर्स मतलब जो रेडी वाले चलाते हैं उनको दस हज़ार रुपये का ऋण दिया जाएगा, जिसे एक वर्ष के भीतर मासिक किस्तों में वापस लौटाना है। अब दोस्तों आता है ये नौसैनिक अभ्यास है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, पोसेक्स। 20 जुलाई 2020 को अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पास ये अभ्यास किया गया। भारत और अमेरिका का संयुक्त नौसैनिक अभ्यास है। क्या है? पोसेक्स। फिर आता है ऑपरेशन समुद्र सेतु, भारतीय नागरिकों को विदेश से लाने के लिए समुद्र मार्ग से 5 मई से 8 जुलाई तक यह अभियान चलाया गया था। समुद्र मार्ग से ऑपरेशन समुद्र सेतु है और लगभग 4000 लोगों को इससे मतलब लाया गया था। फिर आता है दोस्तों एक मणिपुर जलापूर्ति परियोजना की आधारशिला पीएम नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से रखी थी।
2019 की जल जीवन मिशन, आप सबको पता होगा कि नरेंद्र मोदी जी ने दोबारा जीत के आने के बाद एक नया मिशन लॉन्च किया था, जल जीवन मिशन, जिसके तहत 2024 तक हर घर को जल मतलब देने का इन्होंने लक्ष्य लिया था कि 2024 तक हम हर घर में टूटी लगा देंगे, नल लगा देंगे, नल से ही जल पीना है। तो 2024 तक हर घर को जल देने के उद्देश्य से मणिपुर जलापूर्ति परियोजना की आधारशिला वो नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से रखी है। तो आपको याद ये रखना है कि ये लगभग तीन हज़ार करोड़ की परियोजना थी और मणिपुर में रखी गई है। तो दोस्तों ये थी पूरा मैंने आपको मतलब देने का प्रयास किया है कि एक ही वीडियो में आप सब एक महीने की क्रोनोलॉजी को समेटने का प्रयास किया है और आप सबको मज़ा भी आया होगा और यहीं पे याद करवाने का मैंने प्रयास किया है। फिर भी अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आई तो आप कमेंट करें और वीडियो को आप एक बार फिर से रिवाइज कर लें, स्पीड को बढ़ा के देख लें, अपने अनुसार सेट करके देख लें। आप दोस्तों इनको लाइटली नहीं लेना है क्योंकि इसमें से क्वेश्चन आता है। अगर आपने पहले कोई एग्ज़ाम दी है या किसी को आपने पूछा है तो आप सबको पता होगा कि क्रोनोलॉजी से आपको लगभग 99 परसेंट क्वेश्चन है वो आपको करंट के मिल जाएँगे। और उसी में से मैं आपको बता रहा हूँ कि लगभग ज़्यादा भी याद ना हो तो आपको तीन या चार महीने की लास्ट क्रोनोलॉजी है वो तो आपको याद करनी चाहिए, उनमें से आपको 80 परसेंट क्वेश्चन मिल जाएँगे। तो उसके लिए आपको बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है आत्मनिर्भर भारत अभियान, वो तो आपको याद होना ही चाहिए क्योंकि उसमें से आपको एक क्वेश्चन डेफिनेटली मिलेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को आगे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।